हेलो दोस्तों, मैं चंदन रॉय, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल Chandanskitchenhindi में। आज मैं बनाने वाला हूँ बंगाल में पाए जाने वाली एक बहुत ही स्वादिष्ट मछली शिंगी माछ की रेसिपी। हमें चाहिए मिर्च, अदरक, जीरा, इन सब का हम पेस्ट कर लेंगे और प्याज को हम ऑयल में फ्राई कर लेंगे। जब तक लाइट ब्राउन ना हो जाए हम प्याज को फ्राई करते रहेंगे। और जो मसाले आपको मैंने दिखाए थे वो उस मसाले को हम पेस्ट कर लिए हैं। अगर प्याज हमारा फ्राई करनी हो जाए तो अब हम मसाले को प्याज के साथ मिला लेंगे। अभी हम इसमें नमक डालेंगे, फिर हल्दी पाउडर डालेंगे। जो मसाला बचा हुआ था डिश में उसको धो के फिर से हमने उस मसाले को ऐड कर दिए हैं, थोड़ा पानी मिला के। हम अभी थोड़ा सा नमक डालेंगे और हाफ चम्मच से भी कम हल्दी पाउडर डालेंगे। नमक इस हिसाब से डालेंगे क्योंकि जब हम मछली फ्राई करेंगे तब हम उसमें नमक यूज़ करेंगे, तो इस हिसाब से आप नमक यूज़ कीजिएगा कि आपको कितना पानी चाहिए। मैंने यहाँ पे हाफ चम्मच के करीब नमक लिए हैं और हाफ चम्मच मछली को फ्राई करते वक्त टोटल एक चम्मच नमक का मैंने इस्तेमाल किया है और आधे चम्मच से भी कम हल्दी पाउडर का इस्तेमाल किया है। और अब हम इस मसाले को अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे जब तक कि पानी सूख ना जाए और तेल मतलब छोड़ ना दे, मसाले तेल को छोड़ ना दे, तब तक हम फ्राई करते रहेंगे। मैंने जिस हिसाब से फ्राई किया है करछा चलाते हुए, आपको सेम उसी टाइप से फ्राई करनी है। देखिए जो सारा पानी है वो सारा पानी सूख गया है। अब हम पानी डालेंगे यहाँ पे, हमें कितना मतलब कड़ी चाहिए उसके अकॉर्डिंग। मैंने मछली को फ्राई करके रख दिए थे, उस मछली को अब हम यहाँ पे डाल देंगे। अब जितना पानी यहाँ पे देख रहे हो उतना पानी नहीं रहने वाला है। यहाँ पे मैं 10 मिनट तक यहाँ पे हीट दूंगा तो थोड़ा पानी यहाँ पे सूख जाएगा और मछली जो है बहुत स्वादिष्ट बनेगा।
निंदा भाङै मछली निरामिस खाए दाइ।
अब आप इस समय में पानी को चख के देख सकते हैं कि नमक आपका ठीक से लगा कि नहीं। अगर नमक की ज़रूरत होता तो नमक आप ज़रूर डाल दें। दस मिनट बाद हमारा Fish curry बिल्कुल रेडी हो चुका है। देखिए हमारा पानी सूख गया है।